Hello everyone, I am Brijesh. Today topic is perimeter and area. तो we have some figure. हमारे पास यहाँ पर कुछ फिगर है। इन फिगर का perimeter and area किस तरह से फाइंड होता है, we will discuss it. हम ये डिस्कस करेंगे यहाँ पर। अब यहाँ पर जो फर्स्ट फिगर यहाँ पर दे रखा है Rectangle का, यहाँ पर अब Rectangle की जो अपोजिट लाइन होती है, जो अपोजिट लाइन होती है that is L and that is L, ये क्या होती है? इक्वल होती है, इक्वल होती है एंड पैरेलल होती है। नेक्स्ट बी, ये बी, ये अपोजिट लाइन है, ये इसके इक्वल होगी, तो क्या होता है? Rectangle होता है। एंड यहाँ पर जो एंगल बनता है, ये जो एंगल होता है वो होता है 90 डिग्री का। सब यहाँ पर जो एंगल होंगे वो होंगे यहाँ पर 90 डिग्री। अब इसका एरिया क्या होगा? लेंथ मल्टीप्लाई ब्रीथ, लेंथ की मल्टीप्लाई हम ब्रीथ से कर देंगे, then answer will be area, answer आ जाएगा एरिया का। अब यहाँ पर ए इक्वल टू हो जाएगा L multiply B, this is area. अब नेक्स्ट इसका क्या होगा? Perimeter. Perimeter यहाँ पर है सराउंडिंग, इसकी जो सराउंडिंग है, इसकी जो बाउंड्री है, उनका सबको हम ऐड कर देंगे, then answer will be perimeter. अब यहाँ पर हम इसको ऐड करेंगे, यहाँ पर L plus L, L plus L, B plus B, B plus B, जब ऐड करेंगे तो एल एल यहाँ पर टू एल हो जाएगा, two L plus two V हो जाएगा। तो सेम इसी तरह से यहाँ पर हम टू को बाहर निकाल लेंगे, यहाँ पर कॉमन है टू, यहाँ पर दोनों में आ रहा है टू, तो यहाँ पर जो हमारा perimeter का फॉर्मूला, फॉर्मूला यहाँ पर बनेगा टू एल प्लस we हो जाएगा, two into L plus V. अब next figure we have square. अब Square में यहाँ पर जो अपोजिट लाइन होती है वो पैरेलल भी होती है, बट यहाँ पर इक्वल भी होती है। यहाँ पर ये लाइन इसके पैरेलल है, ये इसके पैरेलल है, बट ये इक्वल भी है। एंड इसके जो ऑल एंगल होगा 90 डिग्री का होगा, ये भी 90 डिग्री का एंगल होंगे, ये भी 90 डिग्री होगा, ये भी 90 डिग्री एंड ये भी 90 डिग्री का एंगल होगा। अब यहाँ पर इसका एरिया क्या होगा? अगर हम ए की मल्टीप्लाई ए से कर देंगे, इसकी लेंथ एंड ब्रीथ इक्वल है, इसकी लेंथ ब्रीथ इक्वल है, सब साइड इसकी इक्वल है, तो यहाँ पर A multiply A that is A square हो जाएगा। यहाँ पर इसका क्या हो जाएगा? ये एरिया हो जाएगा। नेक्स्ट अब हम इसका perimeter फाइंड करेंगे। अब यहाँ पर इसकी सराउंडिंग को हम ऐड करेंगे, इसकी जो बाउंड्री है उसको हम ऐड करेंगे, तो A plus A plus A plus A, यहाँ पर 4 टाइम्स ए है, 4 बार यहाँ पर ए है, तो यहाँ पर हो जाएगा फोर ए। इसका क्या हो गया? ये perimeter हो गया। नेक्स्ट है triangle. अब यहाँ पर ए बी सी जो थ्री साइड से क्लोज फिगर होता है that is triangle. अब यहाँ पर A plus B plus C दे रखी है, यहाँ पर ए बी सी दे रखी है एंड इसका जो एरिया का फा-, एरिया का जो फॉर्मूला होता है वो होता है one upon two base into height. अब यहाँ पर इसकी हाइट क्या होगी, यहाँ पर हाइट हमें दी नहीं रखी है, तो इसकी हाइट को हम ये कंसिडर कर लेंगे, यानी कि ये लाइन एक होगी, जो परपेंडिकुलर होगी सी पर। ये क्या हो जाएगी, इसकी हाइट हो जाएगी। ये लाइन कहीं से भी हो सकती है, इधर से भी लाइन हो सकती है, ये लाइन हम इस तरह ही ड्रा कर सकते हैं, ये परपेंडिकुलर होगी, ये भी इसकी हाइट हो जाएगी, एंड इस तरह से ये यहाँ से भी हम ड्रा कर सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगी हाइट। अब इसका फॉर्मूला क्या होगा एरिया का, one by two multiply base into height, base into height. इसका क्या हो गया, फॉर्मूला हो गया एरिया का। अब नेक्स्ट यहाँ पर इसका perimeter क्या होगा, इसकी जो सराउंडिंग है, इसकी जो बाउंड्री है, उसको हम ऐड करेंगे, then answer will be perimeter. तो A plus B plus C. Next figure we have parallelogram. अब parallelogram क्या होता है, इसकी जो अपोजिट लाइन होती है, अपोजिट लाइन होती है वो पैरेलल होती है और इक्वल होती है। अब यहाँ पर ए इसके पैरेलल है एंड इक्वल है, बी इसके पैरेलल है एंड इक्वल है, ये अपोजिट लाइन है, ये इक्वल है। एंड अब यहाँ पर सेम इसमें भी होता है, ये जो लाइन होती है पैरेलल पैरेलल होती है एंड इक्वल होती है Rectangle में भी, बट इसमें डिफरेंस क्या होता है। अब इसका जो एंगल होता है Rectangle का, ऑल एंगल होते हैं 90 डिग्री के, सब एंगल यहाँ पर 90 डिग्री के होते हैं, बट parallelogram में जो ऑल एंगल होते हैं वो 90 डिग्री के नहीं होते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए ये एंगल यहाँ पर 70 डिग्री हो गया, 70 डिग्री, तो यहाँ पर इसका जो अपोजिट एंगल होंगे वो क्या हो जाएंगे, इक्वल होते हैं। यहाँ पर ये 70 है तो ये भी यहाँ पर 70 हो जाएगा। एंड अब यहाँ पर जो इसके एडजेसेंट एंगल होते हैं उनका जो सम होता है वो 180 होता है। आइए 70 है तो यहाँ पर ये एंगल होगा 110, 110। अब इसके ये एडजेसेंट एंगल है, इनको हम ऐड करेंगे, then answer will be 180, answer आएगा 180। तो यहाँ पर ये 110 है तो ये भी 110 हो जाएगा। यहाँ इसका जो एरिया क्या होता है, बेस इंटू हाइट। अब यहाँ पर बेस यहाँ पर दे रखा है, इसका जो जिससे ये इस फिगर बना होगा वो नीचे वाली जो लाइन होगी, दिस इज बेस। अब यहाँ पर अब इसका हाइट क्या होगी, अब इसमें यहाँ पर स्लैंटी लाइन है ये, दिस इज नॉट हाइट, ये हाइट नहीं है, इसकी हाइट ये एक लाइन ड्रा करेंगे यहाँ से तो ये लाइन परपेंडिकुलर होगी तो ये हो जाएगी इसकी हाइट, ये इसकी हो जाएगी हाइट, ये इसकी हाइट हो जाएगी। तो इसका एरिया हो जाएगा बेस मल्टीप्लाई हाइट। अब यहाँ पर इसका perimeter क्या होता है, इसकी सराउंडिंग को हम ऐड कर देंगे तो टू ए प्लस बी आ जाएगा। यहाँ पर जो बी है टू टाइम्स है, ए भी यहाँ पर टू टाइम्स है, तो यहाँ पर टू ए प्लस बी। अब next figure we have circle. अब circle क्या होता है, circle एक पार्ट, एक जो कंपास होता है उस से, उससे हम एक लाइन ड्रा करें, उस लाइन से, उस लाइन से होते हुए एक उस पर पॉइंट लेंगे, उस पॉइंट से होते हुए एक circle ड्रा करेंगे, राउंडिंग है इसकी, ये हो जाएगी इसकी सर्कमफेरेंस, दैट इज सर्कमफेरेंस। अब यहाँ पर सेंटर से सर्कमफेरेंस तक की जो डिस्टेंस होगी दैट इज Radius, that is radius. अब यहाँ पर इसकी जो लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट, अ, डिस्टेंस होगी सर्कल से वो होगी इसकी डायमीटर, वो इसका डायमीटर होगा। ये भी इसका डायमीटर होगा जो सर्कल से सेंटर से होते हुए जाएगा, सेंटर से होते हुए जाएगा, जो सबसे लॉन्ग होगा वो होगा इसका डायमीटर। अब यहाँ से सेंटर से सरकमफ्रेंस तक की जो डिस्टेंस होती है वो रेडियस होती है। अब इसका जो एरिया क्या होता है, एरिया होता है पाई आर Square. अब यहाँ पर जो पाई क्या होता है, पाई, पाई एक वैल्यू, पाई एक अप्रोक्सीमेटली, अ, वैल्यू है, होती है इसकी 22/7 एंड 3.14। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं तो वहां पर ये वैल्यू ऑलरेडी गिवन होती है। पाई की वैल्यू आपके लिए 3.14 फिट करनी है या फिर 22/7। अगर 3.14 वहां पर दे रखी है क्वेश्चन में तो 3.14 आप पुट करोगे। एंड अगर पाई की वैल्यू वहां पर नहीं दे रखी है पुट करने के लिए तो you can put 22/7। अब यहाँ पर इसका जो एरिया होता है पाई आर Square होता है। अब इसका जो डायमीटर होता है, ये डायमीटर क्या होता है, डबल होता है रेडियस का, रेडियस का डबल होता है। अब यहाँ पर ये रेडियस है, अगर मैं इसको और आगे बढ़ा दूँ इसके लिए तो इसका क्या हो जाएगा, ये पूरा डायमीटर हो जाएगा। तो यहाँ से यहाँ तक रेडियस हो गई, एक रेडियस से एक ये टू हो गई, यहाँ पर D equal to two R हो गया। अब यहाँ पर इसके जो perimeter होता है, अब यहाँ पर हम यहाँ पर पी का यूज करते हैं, पी मीन्स यहाँ पर perimeter है। अब सी यहाँ पर होता है सरकमफेरेंस, सी मीन्स यहाँ पर है सरकमफेरेंस। तो सरकमफेरेंस इसकी होती है टू पाई आर।